Pan card में करेक्शन करने के लिए आप सभी को इस पोर्टल के अंदर लॉगिन होना है। ई के वाई सी पैन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शंस आएगा, आपको एप्लीकेशन टैब पे क्लिक करना है, चेंज और करेक्शन वाले ऑप्शन का सिलेक्शन करना है और इसके बाद कस्टमर की आधार कार्ड में जैसा उसका नाम है वो नाम आपको यहाँ पे केयरफुली टाइप करना है, नाम में कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। इसके बाद उसकी आधार कार्ड के अंदर जो भी उसका Date of Birth है वही Date of Birth आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे Date of Birth को टाइप कर देते हैं। इसके बाद जो भी उसका जेंडर है आप यहाँ से उसका जेंडर का सिलेक्शन कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप जो है कस्टमर का मोबाइल नंबर डाल देंगे। अगर कस्टमर के पास मोबाइल नंबर नहीं है तो आप अपना मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं और यहाँ पे अपनी एक Email आईडी आप डाल देंगे। फिजिकल पैन पे आपको जो है यस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है, ओके पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे सबमिट करना है, फिर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक कर देते हैं आप सभी के सामने इस प्रकार से पेज आपका लोड होगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है कुछ सेकंड के लिए। इसके बाद आप सभी का जो पैन एप्लीकेशन फॉर्म है ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कस्टमर का आधार कार्ड नंबर डाल देना है। आधार कार्ड नंबर आपको केयरफुली डालना है, ध्यान रखना है, कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो भी उसका Pan Card नंबर है वो Pan Card नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे। Pan Card नंबर डालने के बाद आपको दोबारा से उसका मिलान कर लेना है कि आपने सही डाला है गलत डाला है। सही सही आपको चेक करने के बाद फिर यहाँ पे आपको उसका टाइटल का सिलेक्शन करना है और कस्टमर का जो भी first name, last name, middle name है उसके आधार कार्ड में वैसे ही आपको यहाँ पे टाइप करना है। अगर लास्ट नेम है तो फिर लास्ट में डालेंगे, फर्स्ट में और सेकंड में इस प्रकार से आपको नाम टाइप कर देना है। और इसके बाद जो भी उसका Date of Birth वगैरह होगा वो भी आपको जो है यहाँ से चूज़ कर लेना है, ठीक है। तो पहले आपको जो है ईयर पे जाना है, ईयर पे जाने के बाद उसका ईयर का सिलेक्शन करेंगे। इसके बाद फिर आपको मंथ का सिलेक्शन करना है और फिर इसके बाद जो है आपको उसका डेट का सिलेक्शन करना है, डे का, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको उसका सिलेक्शन करेंगे और इस प्रकार से आपका डेट हो जाएगा। अब इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे टिक करेंगे और इसके बाद फिर नीचे आप आना है और यहाँ पे आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से चलिए हम यहाँ पे सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हमने यहाँ पे सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर दिया, आप सभी के सामने इस प्रकार से एक प्रीव्यू पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने जो भी डिटेल्स डाली थी उसका सब कुछ दिखने लगेगा। आपको एक बार इसे चेकअप करने के बाद फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं पेरेंट डिटेल आ जाएगा। पेरेंट डिटेल में आपको नो पे क्लिक करना है ऊपर और यहाँ पे उसके पिता का नाम आपको डाल देना है। अगर सिंगल नेम है तो लास्ट नेम डालेंगे और अगर फर्स्ट और सेकंड है तो फिर यहाँ पे इस प्रकार से आपको फर्स्ट में फर्स्ट नेम, लास्ट में लास्ट नेम डालेंगे। और अगर कोई मिडल नेम है तो मिडल नेम आप यहाँ डाल देंगे और यहाँ पे फादर का नाम आपको री एंटर कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फादर का नाम सही से डालना है, ध्यान रखना है, मिस्टेक आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसके बाद इस प्रकार से आप नेक्स्ट करेंगे, नीचे आके तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आएगा, आपका फिजिकल पेन पे यस रहेगा। इस प्रकार से आप और नीचे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद फिर आपको जो है सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। तो इस प्रकार से एक बार अच्छे से एक बार चेकिंग कर लेंगे कि आपने जो भी डिटेल्स डाली है वो सब कुछ सही है, राइट है, तो कोई बात नहीं। आप पेज को स्क्रॉल करके नीचे लेके आइए, यहाँ पे आपको प्लेस का नाम डालना है। नीचे देख सकते हैं जो बॉक्स बना है इसमें आपको प्लेस का नाम डालना है और इसके बाद आपको जो है सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हमने सबमिट वाले बटन पर क्लिक किया आप सभी के सामने पूरा प्रीव्यू पेज आ गया है। जो भी आपने डिटेल्स डाली है उन सभी की आपको डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपको अच्छे से एक बार केयरफुली चेक करना है। अगर सब कुछ सही है तो आप जो यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंफर्म वाले बटन पर क्लिक करेंगे आप सभी के सामने ई के वाई सी ऑथेंटिकेशन पेज आएगा। बायोमेट्रिक पे आप क्लिक करेंगे, आपका जो भी डिवाइस है आप यहाँ से सेलेक्ट डिवाइस पे क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। आपके सामने पॉपअप आएगा, पॉपअप को आप ओके करेंगे तो जो भी आपका बायोमेट्रिक डिवाइस है उसमें जो है लाइट जलेगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले कस्टमर का फिंगर ऐसे साफ करवा लेना है, उसके बाद ही आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, आपके बायोमेट्रिक में लाइट जलेगा। कस्टमर का आप यहाँ पे फिंगर कैप्चर करवाएंगे, यहाँ पे कैप्चर सक्सेस हो चुका है। अब फिर आपको यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पे सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद कुछ सेकंड आपको वेट करना है और इसके बाद जो आपका ऑथेंटिकेशन पेज है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। इस प्रकार से ई के वाई सी ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल, आप ओके पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा। फिर से आपको जो है बायोमेट्रिक ई साइन वाले ऑप्शन पे दोबारा से क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे फिर इस प्रकार से आप सभी के सामने पॉपअप के अंदर एक पेज ओपन होने लग जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, इसमें आपका 10 से 15 सेकंड का टाइम लग सकता है, ये आपके इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है। तो इस प्रकार से आप सभी के सामने फॉर्म आ जाएगा। अब यहाँ पे फिर से आपको कस्टमर का आधार कार्ड नंबर डाल देना है, केयरफुली डालना है, ध्यान रखना है, मिस्टेक नहीं करनी है। और इसके बाद नीचे आप देखेंगे तो जो भी आपका आपके सिस्टम में डिवाइस कनेक्टेड है उसका नाम आ जाएगा, मंत्रा मोर्फो जो भी है, तो वो उस डिवाइस को आप यहाँ पे नीचे जो है सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद फिर यहाँ नीचे आएंगे, बॉक्स पे टिक करेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और सबसे नीचे आएंगे, स्क्रॉल करते हुए आपको कैप्चर पे क्लिक करना है। जैसा कैप्चर पे क्लिक करेंगे आपके सामने पॉपअप्स आएगा, आप ओके पे क्लिक करेंगे, आपके बायोमेट्रिक में लाइट जलेगा। कैप्चर करवाइए, इसके बाद आपका ओके पे क्लिक कर देना है। कैप्चर सक्सेसफुल होने के बाद आप ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से पेज लोडिंग लेगा। थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना है, कुछ भी छेड़छाड़ आपको इस समय नहीं करना है जब तक ये प्रक्रिया आपके सिस्टम में हो रहा है। इसके बाद आप देखेंगे तो आपका जो ई साइन सक्सेसफुल है ये हो चुका है, ठीक है। अब फिर से आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आप यहाँ देखेंगे जो आपका Pan Card है सक्सेसफुली करेक्शन हो चुका है और यहाँ पे स्टेटस में आपका सक्सेस लिखा हुआ आ चुका है। आपका आपका जो भी नॉलेजमेंट नंबर है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सभी जो है हमारी आईडी के द्वारा Pan Card में करेक्शन कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। ओटीपी और बायोमेट्रिक इन दोनों में से किसी एक का सिलेक्शन करके आप यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से Pan Card में करेक्शन कर सकते हैं। और अच्छी बात तो ये है कि यहाँ पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स ना ही अपलोड करना पड़ता है और ना ही कहीं भेजना पड़ता है। इसमें आप नाम, पिता का नाम और उसका एड्रेस सब कुछ चेंज कर सकते हैं।